Hello guys and welcome to my YouTube channel technical Uttar Pradesh. दोस्तों आज की वीडियो आपके लिए काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाली है, क्योंकि आज की वीडियो मैं realme 9i के टॉप 20 फीचर आप लोगों को बताने वाला हूं, जो कि हिडन फीचर भी कह सकते हैं। सबसे पहला फीचर, आपको अपने फ़ोन में फ़ोन डायलर को ओपन करना है। ऊपर थ्री डॉट पर क्लिक करके सेटिंग का ऑप्शन दिखाई देगा, सेटिंग के ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। सेटिंग के ऑप्शन पर क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पे कुछ ऐसा इंटरफेस देखने को मिलता है। चौथा ऑप्शन है कॉलिंग अकाउंट का, इस पर आप लोगों को क्लिक कर देना है। दोस्तों यहाँ पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे फ्लैश ऑन कॉल है, यहाँ पे ऑन कर देंगे तो आपके फ़ोन में जब भी कोई इनकमिंग कॉल आएगी तो आपकी फ्लैश लाइट जलेगी। दोस्तों हो सकता है आपके फ़ोन में कुछ फीचर ना हो, क्योंकि अगला अपडेट आएगा तो आप लोगों को शायद ये फीचर मिल सकते हैं। हमारे फ़ोन में जो भी फीचर दिया हुआ है सारे फीचर आप लोगों को बताऊँगा। यहाँ पे ऑटो आंसर का ऑप्शन है, इसको यहाँ से ऑन कर देते हैं तो आपके फ़ोन जब भी ब्लूटूथ से कनेक्ट रहता है तो पाँच सेकंड दस सेकंड बाद ऑटोमेटिक आंसर हो जाता है। यहाँ आप देख सकते हैं ऑटो आंसर का है, फ्लैश ऑन कॉल का है, दोनों ऑप्शन आप यहाँ से यूज कर सकते हैं। अब यहाँ से बैक आते हैं, चलिए इंपॉर्टेंट सेटिंग भी देख लेते हैं। इसके बाद यहाँ पे आप लोगों को क्विक रिस्पॉन्स दिया हुआ, इस पर क्लिक करना है। क्विक रिस्पॉन्स भी आप लोग यहाँ से सेट कर सकते हैं, यहाँ से हम रहने देते हैं। इसके बाद है कॉल रिकॉर्डिंग, नीचे कॉल रिकॉर्डिंग का फीचर भी आप लोगों को मिल जाता है। यहाँ पे अपडेट आने के बाद शायद आप लोगों के फ़ोन में हो, देख सकते हैं। अगर नहीं है तो अपडेट आएगा, मिल जाएगा, कॉल रिकॉर्डिंग कर सकते हैं। इसके बाद यहाँ पे हम लोग जो है बैक आ जाते हैं। चलिए अब फ़ोन के सेटिंग में से देख लेते हैं क्या हिडन फीचर दिख रहे हैं। यहाँ पे हम सेटिंग को ओपन करते हैं। सेटिंग को ओपन करने के बाद आपको स्क्रॉल डाउन करना है। यहाँ पे हम नीचे आते हैं, यहाँ पे प्राइवेसी का ऑप्शन दिखाई दे रहा है। प्राइवेसी के ऑप्शन पर हम क्लिक करते हैं। प्राइवेसी के ऑप्शन पर क्लिक करने के बाद सबसे ऊपर है, सॉरी जो है यहाँ पे ऐप लॉक का ऑप्शन है, तीसरे नंबर पर है, इस पर क्लिक करते हैं। पासवर्ड बनाए हैं तो इंटर करेंगे। यहाँ पे देखेंगे हमारा सारा एप्लीकेशन दिखाई दे रहा है, किसी भी एप्लीकेशन को हम लॉक कर सकते हैं। इसके बाद है नीचे हाइड ऐप, इस पर क्लिक करके पासवर्ड बनाए हैं तो बना इंटर कर देंगे, अगर नहीं बनाए हैं तो बना लेंगे और इंटर करेंगे, सारे एप्लीकेशन दिखाई देंगे, किसी भी एप्लीकेशन को हाइड कर सकते हैं। अब इसके बाद नीचे है, आप देख सकते हैं प्राइवेट सेफ है, इस पर क्लिक करके पासवर्ड इंटर करेंगे तो यहाँ पे किसी भी फोटो और वीडियोज़ को हाइड कर सकते हैं। अब यहाँ से आप लोगों को मैं बैक आके दिखा दे रहा हूँ। यहाँ पे शायद आप लोगों को ब्लैक स्क्रीन दिखा रहा हो, इसलिए हम बैक आ जाते हैं। अब यहाँ से हमको जो है, हम सेटिंग में आ चुके हैं। यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं कन्वेंशन टूल पे हम लोग क्लिक करते हैं। यहाँ पे आप लोगों को ध्यान देना है कि पूरा सेटिंग यानी कि पूरा बैक आ जाना। फिर से मैं ओपन करके दिखा दे रहा हूँ। सेटिंग में जाते हैं, कन्वेंशन टूल के ऑप्शन पर क्लिक करते हैं। सबसे ऊपर नेविगेशन का ऑप्शन दिखाई देता है, नेविगेशन के ऑप्शन पर क्लिक करते हैं। इसमें है सबसे ऊपर आप लोगों को मिल जाता है sweep gesture from both side, इस पर क्लिक करते हैं। तो इस पर क्लिक करने के बाद आप जो है दो, दोनों साइड से स्लाइड करेंगे तो यहाँ पे स्वीप गेचर लग जाता है और बैक आ सकते हैं। यहाँ पे देख सकते हैं दोनों साइड स्लाइड करके आप लोग बैक आ सकते हैं। इस तरीके से आप लोग बैक आ सकते हैं। इसके बाद आप लोगों को मिल जाता है वर्चुअल बटन। वर्चुअल बटन पर क्लिक करके देखेंगे आप लोग हमारे फ़ोन में जो नेविगेशन बटन लग चुका है नीचे की तरफ, ये बटन आप लोग यहाँ से लगा सकते हैं। जो भी स्टाइल पसंद हो यहाँ से चूज कर सकते हैं। इसके बाद यहाँ पे आप लोगों को बैक आ जाना है।
यानी पहले आप लोग देख लीजिए कैसे क्या यहाँ पे का फीचर है। इसके बाद यहाँ पे इस गेचर एंड मोशन के ऑप्शन पर क्लिक करते हैं। गेचर एंड मोशन के ऑप्शन पर क्लिक करने के बाद कुछ ऐसा इंटरफेस देखने को मिलता है। तो यहाँ पे स्क्रीन ऑफ गेचर है, सबसे ऊपर इसको क्लिक करके ऑन कर लेते हैं। इसको ऑन करने के बाद यहाँ पे है double tap to turn on screen, इसको ऑन कर देंगे तो हमारी स्क्रीन जब भी ऑफ रहेगी डबल टैप अपनी स्क्रीन पे करेंगे हमारी स्क्रीन ऑन हो जाएगी। Draw O to open camera, draw V to turn on flash light, यानी कि इसको ऑन कर देंगे तो हमारी जो स्क्रीन ऑफ रहती है तो we type करेंगे फ्लैश लाइट ओपन होगी, वो टाइप करेंगे वो ड्रॉ करेंगे तो कैमरा ओपन होगा। इसके बाद यहाँ पे म्यूजिक कंट्रोल, म्यूजिक कंट्रोल भी आप लोग ऑन करना चाहते हैं तो ऑन कर सकते हैं। आपकी स्क्रीन ऑफ रहेगी तब भी आप म्यूजिक को कंट्रोल कर पाएंगे, यानी ऊपर से स्लाइड करेंगे म्यूजिक बटन आ जाएगी और यहाँ से लेफ्ट राइट स्लाइड करके म्यूजिक को कर सकते हैं। इसके बाद है नीचे ऐड गेचर का ऑप्शन। ऐड गेचर के ऑप्शन पर क्लिक करके यहाँ पे क्या सेट करना चाहते हैं, यम टाइप करके, डब्लू टाइप करके, स्लाइड डाउन करके, स्लाइड लेफ्ट करके, जो भी सेटिंग करना चाहते हैं, जो भी ऑप्शन यहाँ से आप लोग चूज कर सकते हैं। तो गाइस यहाँ से हम जो है सब कुछ कर लेते हैं। इसके बाद यहाँ पे हम जो है इसको ऑफ कर दे रहे हैं अभी फ़िलहाल के लिए और बैक आते हैं। बैक आते हैं, दूसरा फीचर आप लोगों को दिखाई देता है यहाँ पे swipe down with three finger take screenshot. यहाँ पे ऑन कर देंगे तो जो है नीचे की तरफ जो है थ्री फिंगर एक साथ स्लाइड करेंगे तो स्क्रीनशॉट यहाँ पे देख सकते हैं कैप्चर हो जा रहा है। इसके बाद है touch and hold three finger to take screenshot. यहाँ पे थ्री फिंगर एक साथ हम यहाँ पे टच करके होल्ड किए रहते हैं, यहाँ पे स्क्रीनशॉट दे देता है करने के लिए। अब यहाँ से हम जितना एरिया यहाँ पे क्रॉप कर लेंगे यानी कि सिलेक्ट कर लेंगे और ऊपर जो राइट का निशान इस पर क्लिक करेंगे उतना एरिया का जो है स्क्रीनशॉट कैप्चर हो जाता है। अब इसके बाद है नीचे रेस्ट टू वेक, इसको अगर आप अपने फ़ोन में ऑन कर देते हैं तो आपका फ़ोन जब भी ऑफ रहता है आपकी स्क्रीन, आप अपने फ़ोन को अपने हाथ में लेंगे तुरंत आपकी स्क्रीन ऑन हो जाएगी। इसके बाद है नीचे ऑटो ईयर पिकअप कॉल्स का ऑप्शन। अगर ऑटो ईयर पिकअप कॉल्स के ऑप्शन को ऑन कर देते हैं तो आपके फ़ोन में जब भी कोई इनकमिंग कॉल आती है उस कॉल को अगर आप लोग रिसीव करना चाहते हैं तो आप अपने फ़ोन को अपने कान के पास ले जाएंगे, ऑटोमेटिक कॉल रिसीव हो जाती है। अब इसके बाद है auto switch to ear receiver का ऑप्शन, जो कि तीसरा नंबर है, नीचे की तरफ देख सकते हैं। Auto switch to ear receiver के ऑप्शन को अगर आप अपने फ़ोन में ऑन कर देते हैं तो आप किसी नंबर पर जैसे बात कर रहे हैं, कॉल पर बात कर रहे हैं और अपने फ़ोन को हैंड फ्री आपने किया है, अगर आप अपने फ़ोन को अपने कान के पास ले जाएंगे ऑटोमेटिक हैंड फ्री मोड से हट जाएगा, आपका फ़ोन रिसीवर मोड में आ जाएगा। इसके बाद है लास्ट में flip to mute incoming calls. अगर इसको आप अपने फ़ोन में ऑन कर देते हैं तो आपके फ़ोन में जब भी कोई इनकमिंग कॉल आती है उसको म्यूट करना चाहते हैं तो आप अपने फ़ोन को उल्टा करके रख दीजिए, आपकी कॉल म्यूट हो जाएगी। यानी कि स्मार्ट तरीके से आप जो कॉल को म्यूट कर सकते हैं, कॉल का आंसर दे सकते हैं और कॉल को रिसीवर मोड में कर सकते हैं, हैंड फ्री से रिसीवर मोड में। यहाँ से सारे ऑप्शन को हम यहाँ से बंद कर देते हैं। अब इसके बाद बैक आते हैं। बैक आने के बाद यहाँ पे आप लोग देखेंगे फिर से स्क्रीनशॉट के ऑप्शन पे हम क्लिक करते हैं तो यहाँ पे देख सकते हैं स्क्रीनशॉट लेना चाहते हैं किस तरीके से स्विप डाउन करके लेना चाहते हैं और बटन आप लोग शो करना चाहते हैं स्क्रीनशॉट में कि नहीं, यहाँ पे आप लोग अपने हिसाब से सेट कर सकते हैं। इसके बाद हम बैक आ जाते हैं फिर। अब इसके बाद है स्क्रीन रिकॉर्डिंग का ऑप्शन, इस पर क्लिक करते हैं तो यहाँ पे आप लोग सेट कर सकते हैं स्क्रीन रिकॉर्डिंग में आपका सिस्टम साउंड भी रिकॉर्ड होना चाहिए। इसके बाद है रिकॉर्ड माइक्रोफोन, माइक्रोफोन भी यहाँ पे। अब इसके बाद बैक आते हैं तो असिस्टेड बॉल का ऑप्शन है।
असिस्टेटिव बॉल पर हम क्लिक करते हैं, यहाँ से ऑन कर लेते हैं। इसको ऑन करने के बाद यहाँ पे काफ़ी जो है गजब का फीचर यहाँ पे दिया हुआ टैप का ऑप्शन। टैप के ऑप्शन पे आप लोग क्लिक करेंगे। जैसे यहाँ पे टैप के ऑप्शन पे क्लिक करते हैं तो यहाँ पे डबल टैप के लिए आप लोग सेट कर सकते हैं, यानी कि आप अपनी स्क्रीन पे डबल टैप करेंगे क्या ओपन होगा। यहाँ पे मल्टीटास्किंग है, यहाँ पे देख सकते हैं मैं डबल टैप कर रहा हूँ, मल्टीटास्किंग ओपन हो जा रहा है। नोटिफिकेशन सेंटर कर देंगे तो यहाँ पे डबल टैप करेंगे अपनी स्क्रीन पे तो आपका नोटिफिकेशन सेंटर ऑटोमेटिक ओपन हो जाएगा, यहाँ पे देख सकते हैं। इसके बाद यहाँ से आप लोग कुछ भी एडजस्ट कर सकते हैं। यहाँ पे lock screen one hundred more screenshot है, यहाँ आप देख सकते हैं स्क्रीनशॉट पे हमने क्लिक किया, डबल टैप किए, तुरंत हमारे फ़ोन में स्क्रीनशॉट कैप्चर हो चुका है। इसके बाद नन भी कर सकते हैं और यहाँ से हम जो है असिस्टिव बॉल को अभी बंद कर दे रहे हैं। इसके बाद बैक आते हैं, यहाँ पे देख सकते हैं आप लोगों को स्मार्ट साइड बार का ऑप्शन मिल जाता है। स्मार्ट साइड बार के ऑप्शन पे क्लिक करना है, यहाँ पे ऑन कर सकते हैं स्मार्ट साइड बार को। यहाँ पे जैसे ही स्मार्ट साइड बार को आप लोग ऑन कर देते हैं तो आपके फ़ोन में जो है राइट साइड में एक जो है छोटा सा आइकॉन शो होगा। यहाँ पे देख सकते हैं स्लाइड करेंगे तो यहाँ पे आप लोगों को पूरा दिखाई देगा। यहाँ पे दिखाई देता है, यहाँ पे कोई भी जो है फीचर, कोई भी एप्लीकेशन आप जो है शॉर्ट तरीके से ओपन कर सकते हैं। जितने भी यहाँ पे आप लोगों को एप्लीकेशन दिखाई देंगे उन एप्लीकेशन को आप लोग यहाँ से ओपन कर सकते हैं। देख सकते हैं टूल भी ओपन कर सकते हैं। जो भी आपने इस जो है साइड बार में सेट किया उसको आप लोग यहाँ से सेट कर सकते हैं। यहाँ पे प्लस के आइकन पे क्लिक करके किसी और एप्लीकेशन को भी ऐड कर सकते हैं। उस एप्लीकेशन को ओपन करने के लिए यहाँ पे देख सकते हैं फेसबुक को हमने ऐड कर दिया। अब यहाँ पे इस तरीके से आप लोग स्मार्ट साइड बार का यूज कर सकते हैं। अब इसके बाद यहाँ पे हम इसको भी बंद कर देते हैं और चलते हैं जो है दूसरी इंपॉर्टेंट सेटिंग के लिए। तो यहाँ पे हमने बंद कर दिया और आते हैं बैक। इसके बाद है स्प्लिट स्क्रीन, इस पर क्लिक करके आप लोग अपने फ़ोन में स्प्लिट स्क्रीन ऑन कर सकते हैं। यहाँ पे देख सकते हैं दोनों ऑप्शन को ऑन करने के बाद थ्री फिंगर एक साथ ऊपर की तरफ स्लाइड करेंगे, नीचे से ऊपर की तरफ, तो आपका इस जो है स्प्लिट स्क्रीन ओपन हो जाएगा और नीचे आपको दूसरा एप्लीकेशन यूज करना है, ऊपर दूसरा, यानी कि दो जो है आप लोगों को साइड बार दिखाई देंगे, दो जो है डिस्प्ले डिस्प्ले दिखाई देगी। अब यहाँ पे हम बैक आ जाते हैं। पूरा बैक आने के बाद एडिशनल सेटिंग का ऑप्शन है, इस पर हम क्लिक करते हैं। पूरा बैक आने के बाद ओके गाइस एडिशनल सेटिंग पर क्लिक करेंगे। यहाँ पे आप लोगों को नीचे आना है, यहाँ पे एसेसिबिलिटी का ऑप्शन दिखाई देगा, एसेसिबिलिटी के ऑप्शन पे क्लिक करना है। एसेसिबिलिटी के ऑप्शन पर क्लिक करने के बाद आप लोगों को कुछ ऐसा इंटरफेस देखने को मिल जाता है। अब यहाँ पे हम जो स्क्रॉल डाउन करते हैं, थोड़ा नीचे आते हैं। यहाँ पे नीचे आने के बाद यहाँ पे आप लोगों को press power button to end call का ऑप्शन दिखाई देगा। अगर आप अपने फ़ोन में इस ऑप्शन को ऑन कर देते हैं तो आप भी जब भी किसी नंबर पर यानी कि कॉल पर बात कर रहे हैं, आप अपने पावर बटन को प्रेस करेंगे तुरंत कॉल एंड हो जाएगी, यानी कॉल समाप्त हो जाएगी। अब इसके बाद हम लोग जो है बैक आ जाते हैं। तो गाइस ये थी कुछ इंपॉर्टेंट सेटिंग जो कि हर एक रियलमी के फ़ोन में होती है और आपको जानना बहुत ज़रूरी होता है, क्योंकि अगर आप फ़ोन यूज कर रहे हैं तो उसके बारे में जानना आपको बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। अगर आपको वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दीजिए।